हेलो फ्रेंड्स, तो आज के इस वीडियो में मैं आपको अनबॉक्सिंग और रिव्यू देने वाला हूँ W17 Pro smart watch का, जो कि अभी रिसेंटली लॉन्च हुई है। तो ये जो होने वाला है बेसिकली W17 smart watch का अपडेटेड वर्जन होने वाला है और इसके अंदर आपको बहुत सारे अपडेटेड फीचर्स देखने को मिल जाएंगे। तो सबसे पहले अगर बात की जाए बॉक्स की, तो यहाँ पे आपको कुछ डिटेल्स और हाईलाइटेड फीचर्स देखने को मिल जाएंगे। उसी के साथ अगर बात की जाए बॉक्स कंटेंट्स की, तो सबसे पहले देखने को मिल जाएगी यूजर मैनुअल, जिसके अंदर आपको एप्लीकेशन का बारकोड भी देखने को मिल जाएगा। उसी के साथ यहाँ पे देखने को मिल जाएगी W17 Pro और लास्ट में देखने को मिल जाएगा एक वायरलेस चार्जर। ये ट्रू वायरलेस चार्जर होने वाला है और इसके अंदर आपको कोई भी मैग्नेटिक पिन वगैरह देखने को नहीं मिलेगी। सबसे पहले अगर बात की जाए बिल्ड क्वालिटी और डिज़ाइन की, तो यहाँ पे ये स्मार्ट वॉच सीरीज 6 के ऊपर बेस्ड है और इसके अंदर आपको 44 mm का डिस्प्ले देखने को मिल जाएगा। उसी के साथ साइड्स में मेटल बिल्ड देखने को मिल जाएगी और पीछे की साइड में प्लास्टिक बैग देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे अगर बात की जाए स्पीकर की, तो यहाँ पे स्पीकर का भी सपोर्ट है और माइक्रोफोन भी देखने को मिल जाएगा। उसी के साथ यहाँ पे आपको ये दो बटन्स देखने को मिल जाएंगे और दोनों ही वर्किंग है। उसी के साथ क्राउन भी वर्किंग होने वाला है इस स्मार्ट वॉच का और यहाँ पे रिमूवेबल स्ट्रैप्स का भी फीचर देखने को मिल जाएगा। अगर बात की जाए डिस्प्ले की, तो इस स्मार्ट वॉच के अंदर आपको 44 mm का TFT display देखने को मिल जाता है और ओवरऑल कलर्स वगैरह बहुत अच्छे से आते हैं। उसी के साथ अगर बात की जाए ब्राइटनेस की, तो ब्राइटनेस भी अच्छी खासी है, यानी कि डायरेक्ट सनलाइट में यूज करोगे तो भी कोई इश्यू नहीं होगा। उसी के साथ ओवरऑल अगर बात की जाए बेजल्स की, तो बेजल्स भी इसके अंदर ऊपर की साइड में और दोनों साइड में तो बिल्कुल ना के बराबर मिलता है, नीचे की साइड में बिल्कुल हल्के से बेजल्स देखने को मिलता है। तो ओवरऑल कह सकते हैं कि यहाँ पे आपको एच टू एच डिस्प्ले देखने को मिल जाती है। तो जिन लोगों को फुल डिस्प्ले का शौक हो वो इस स्मार्ट वॉच को जरूर से परचेज कर सकते हैं। अगर बात की जाए एप्लीकेशन की, तो ये स्मार्ट वॉच सपोर्ट करती है एम एक्टिव प्रो को और इसको मैंने काफ़ी दिनों से यूज़ किया और ओवरऑल अच्छा खासा एक्सपीरियंस है, कनेक्टिविटी अच्छी खासी देखने को मिल जाती है। उसी के साथ एप्लीकेशन के अंदर बहुत सारे ऑप्शंस देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि यहाँ पे आपको weather push, drink water reminder, sedimentary reminder, ये सारे फीचर्स देखने को मिल जाते हैं। उसी के साथ रेस टू वेक गेस्चर का भी फीचर है। उसी के साथ एप्लीकेशन के अंदर और भी बहुत सारे ऑप्शंस देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि रिमोट कैप्चर का, तो यहाँ पे आप क्लिक करके फोन से इमेजेस वगैरह क्लिक कर सकते हो कुछ इस तरीके से। और अगर बात की जाए वॉच फेसेस की, तो इस स्मार्ट वॉच के अंदर बिल्ट इन आपको 7 वॉच फेसेस का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा उसी के साथ इसके एप्लीकेशन के अंदर 100 प्लस वॉच फेसेस देखने को मिल जाएंगे और सारे के सारे ही फ्री होने वाले हैं, तो आराम से लगा सकते हो। उसी के साथ एप्लीकेशन से कस्टम वॉच फेसेस भी लगा सकते हो। उसके बाद अगर बात की जाए यूआई की, तो इस स्मार्ट वॉच के अंदर नीचे की तरफ स्वाइप करने पे कंट्रोल पैनल देखने को मिल जाएगा। उसी के साथ राइट की तरफ स्वाइप करने पे रिसेंट ऐप्स का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा और ऊपर की तरफ स्वाइप करने पे नोटिफिकेशंस देखने को मिल जाएंगे फोन से। और लेफ्ट की तरफ स्वाइप करने पे कुछ कंपोनेंट्स वगैरह देखने को मिल जाएंगे और यहाँ पे अगर आप चाहो तो अपने हिसाब से कंपोनेंट्स ऐड भी कर सकते हो। उसी के साथ अगर नीचे वाला बटन प्रेस करोगे तो वॉच का डिस्प्ले ऑन ऑफ हो जाएगा। उसी के साथ अगर ऊपर वाला बटन प्रेस करेंगे तो यहाँ पे मेन्यू स्टाइल के अंदर चले जाएंगे और यहाँ पे आप चाहो तो क्राउन को रोटेट करके मेन्यू स्टाइल को जूम इन और जूम आउट भी कर सकते हो। ये हंड्रेड परसेंट वर्किंग है। उसी के साथ अगर बात की जाए स्मूथनेस की, तो बहुत अच्छी खासी स्मूथनेस देखने को मिल जाती है, जीरो परसेंट लैग से इस स्मार्ट वॉच के अंदर और अच्छा खासा स्मूथ डिस्प्ले देखने को मिल जाता है। उसी के साथ अगर बात की जाए मेन्यू स्टाइल की, तो इस स्मार्ट वॉच के अंदर आपको 11 मेन्यू स्टाइल देखने को मिल जाएगी। तो यहाँ पे अगर बात की जाए 11 मेन्यू स्टाइल्स की, तो बहुत अलग-अलग तरीके की मेन्यू स्टाइल देखने को मिलेगी और हर मेन्यू स्टाइल में क्राउन को रोटेट करके यूज कर सकते हो और सारी की सारी ही अपने हिसाब से यूनिक है। तो आप कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको कौन सी मेन्यू स्टाइल सबसे ज़्यादा अच्छी लगी। और ओवरऑल यहाँ पे अगर बात की जाए मेन्यू स्टाइल्स की, तो बहुत सारी देखने को मिल ही रही है। तो यहाँ पे ये सारी मेन्यू स्टाइल्स का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। उसी के साथ अगर बात की जाए इस स्मार्ट वॉच के बैटरी बैकअप की और चार्जिंग टाइम की, तो ये स्मार्ट वॉच जीरो से हंड्रेड तक चार्ज होने के लिए टू आवर्स का टाइम लेती है और इसके अंदर आपको वन से टू डेज का बैटरी बैकअप देखने को मिल जाता है। यहाँ पे आपको एक ऑप्शन भी देखने को मिल जाता है ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का। तो अगर ये ऑप्शन ऑन कर दोगे तो आपका डिस्प्ले ऑफ ही नहीं होगा, बस ऐसे ऑन रहेगा। तो इससे बैटरी कंजम्पशन बहुत ज़्यादा होता है और इसे ऑन रखोगे तो फोर टू फाइव आवर्स का ही बैटरी बैकअप देखने को मिलेगा। तो अगर आप चाहो तो ऑन रख सकते हो, बाकी मैं तो सजेस्ट नहीं करूंगा क्योंकि बैटरी बैकअप बहुत ज़्यादा गिर जाता है ऑलवेज ऑन डिस्प्ले के फीचर को ऑन करके। तो चलिए अब एक एक करके एप्लीकेशन समझाना स्टार्ट कर देता हूं। तो सबसे पहले आपको देखने को मिल जाएगी फ़ोन बुक, और फ़ोन बुक के अंदर आप कोई भी एट कॉन्टैक्ट्स ऐड कर सकते हो इसके एप्लीकेशन से। उसी के साथ यहाँ पे आपको कनेक्ट फ़ोन करने के लिए बारकोड देखने को मिलेगा, तो इसे स्कैन करके कनेक्ट कर सकते हो। उसी के साथ वॉच को शट डाउन करने का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, अबाउट का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, वॉच सेवन में ही आती है ये। उसी के साथ अगर आप चाहो तो फैक्ट्री रीसेट कर सकते हो। यहाँ पे कैलकुलेटर का भी फीचर देखने को मिल जाएगा। और अगर बात की जाए टच रिस्पॉन्स की, तो अच्छा खासा है, तो आराम से कैलकुलेशंस वगैरह कर सकते हो। उसी के साथ अगर आप चाहो तो ब्राइटनेस को एडजस्ट कर सकते हो, तो अभी मैं फुल कर देता हूँ। और उसके बाद ऑप्शन देखने को मिल जाएगा स्टॉप वॉच का, और ये बड़ा यूनिक फीचर लगता है क्योंकि बाकी सारी वॉचेस के अंदर स्टॉप वॉच का फीचर डिजिटल वॉच फेस के अंदर देखने को मिलता है और ये पहली ऐसी स्मार्ट वॉच है जिसके अंदर ये फीचर एनालॉग वॉच फेस में दिख रहा है। तो ओवरऑल बहुत ही यूनिक एक्सपीरियंस देखने को मिलेगा और ओवरऑल बहुत अलग चीज़ है और अच्छी चीज़ है। उसी के साथ अगर आप चाहो तो पासवर्ड भी लगा सकते हो इस स्मार्ट वॉच के अंदर। उसके बाद ऑप्शन है अलार्म क्लॉक का। सेटअप के अंदर जाके यहाँ पे आपको बहुत सारे ऑप्शंस देखने को मिल जाएंगे और रेज टू वेक गेस्चर चाहो तो यहाँ से भी ऑन ऑफ कर सकते हो। उसी के साथ बेसिक से ऑप्शंस देखने को मिल जाएंगे और यहाँ से अगर आप चाहो तो डायरेक्टली बारकोड को स्कैन करके फ़ोन को कनेक्ट कर सकते हो। उसी के साथ स्लीप मॉनिटर देखने को मिल जाएगा जो कि एक्यूरेट नहीं है क्योंकि अभी तक इससे मैं पहन के सोया भी नहीं और इसने सिक्स आवर और फोर्टी फोर मिनट्स काउंट कर लिए, तो स्लीप मॉनिटर के ऊपर आप बिल्कुल भी रिलाई नहीं कर सकते हो। उसके बाद वेदर का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा और एक दिन का वेदर शो हो जाएगा। उसी के साथ यहाँ पे कॉल रिकॉर्ड्स का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, डू नॉट डिस्टर्ब का मोड है और उसके बाद फीचर्स आते हैं heart rate, ECG, blood pressure के। तो आपको बता देता हूँ कि हार्ट रेट सेंसर जो है 100% फेक होने वाला है इस स्मार्ट वॉच के अंदर। इसका रीज़न ये है, यहाँ पे आपको सिर्फ फोर एलईडी लाइट्स देखने को मिलेगी और कोई भी रियल सेंसर्स देखने को नहीं मिलेंगे। तो हार्ट रेट सेंसर के ऊपर आप बिल्कुल भी रिलाई नहीं कर सकते हो क्योंकि ये स्मार्ट वॉचेस सिर्फ डिज़ाइन और डिस्प्ले के हिसाब से बनाई जाती है, तो इनके अंदर फिटनेस फीचर का ध्यान नहीं रखा जाता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने वॉच पहनी भी नहीं है फिर भी 77 शो हो रहा है। तो हार्ट रेट फीचर जो है इस स्मार्ट वॉच के अंदर वर्क नहीं करता है। उसी के साथ ECG, blood pressure, blood oxygen, ये तीनों फीचर्स भी फेक है। उसके बाद यहाँ पे आपको स्पोर्ट रिकॉर्ड देखने को मिल जाएंगे और यहाँ पे आपको सारा डेटा अच्छे से देखने को मिल जाएगा। उसी के साथ यहाँ पे आपको पेडोमीटर का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा और अगर बात की जाए स्पोर्ट्स मोड की तो ये सारे स्पोर्ट्स मोड देखने को मिल जाएंगे। और ओवरऑल अगर बात की जाए पेडोमीटर की एक्यूरेसी की तो इस स्मार्ट वॉच को पहन के मैंने थोड़ा वॉकिंग करके देखा था, तो सबसे पहले 100 स्टेप्स चल के देखे और 63 काउंट किए और उसके बाद 200 स्टेप्स चल के देखे और 197 के आसपास कुछ काउंट किया। तो ओवरऑल अगर बात की जाए पेडोमीटर की एक्यूरेसी की तो कम स्टेप्स चलोगे तो काउंट एक्यूरेट नहीं आएंगे, पर अगर बात की जाए जितने ज़्यादा ज़्यादा स्टेप्स चलते रहोगे उतनी ज़्यादा अच्छी एक्यूरेसी होती जाती है इस स्मार्ट वॉच के पेडोमीटर की। तो ओवरऑल अगर बात की जाए पेडोमीटर की तो वर्क तो 100% करता है। उसी के साथ यहाँ पे लैंग्वेज सेटिंग्स देखने को मिल जाएगी, वाइब्रेशन का ऑप्शन है तो यहाँ पे आप अपने हिसाब से वाइब्रेशंस के लेवल सेट कर सकते हो। उसी के साथ रिमोट कैप्चर का फीचर मैं बता ही चुका हूँ। उसके बाद आपको ऑप्शन देखने को मिल जाएगा म्यूजिक प्लेयर का, जिसके अंदर से आप म्यूजिक को कंट्रोल कर सकते हो अपने फोन के। उसके बाद ऑप्शन देखने को मिल जाएगा फाइंड फोन का और उसके बाद ऑप्शन है कॉल का। तो ये क्योंकि कॉलिंग वॉच है तो आप यहाँ से ही कॉल्स वगैरह प्लेस कर सकते हो। उसी के साथ इसके अंदर स्पीकर और माइक्रोफोन भी अवेलेबल है, तो आप वॉच के अंदर ही बात कर सकते हो। कॉल्स वगैरह फोन से ही प्लेस होंगे पर वॉच के अंदर बात कर सकते हैं। उसके बाद ऑप्शन मिल जाएगा ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का, तो ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का भी फीचर देखने को मिल जाएगा इस स्मार्ट वॉच के अंदर। और उसके बाद लास्ट में ऑप्शन देखने को मिल जाएगा टाइमर का, तो टाइमर भी बड़े यूनिक स्टाइल से आपको इस तरीके से देखने को मिल जाएगा, जिसके ऊपर आप अपने हिसाब से सेट कर सकते हो। तो ओवरऑल ये सारे एप्लीकेशंस आपको देखने को मिल जाएंगे जो कि सफिशिएंट है एक स्मार्ट वॉच के हिसाब से।
तो अब अगर बात की जाए कि क्या इस स्मार्ट वॉच को परचेज़ करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, तो इस स्मार्ट वॉच को मैं 100% रिकमेंड करूंगा क्योंकि इसकी प्राइस रेंज बहुत कम है और प्राइस रेंज के हिसाब से टोटली वैल्यू फॉर मनी है। उसी के साथ इसके अंदर डिस्प्ले वगैरह अच्छा देखने को मिल जाता है। यहाँ पे मैं ये कवर हटा के बताता हूँ, तो आप देख सकते हो डिस्प्ले एकदम ऑसम क्वालिटी का आपको देखने को मिल जाता है। अगर बात की जाए इसके लिमिटेशन की, तो सिर्फ एक ही लिमिटेशन मेरे को देखने को मिला है कि इसके अंदर ये जो सेंसर्स है ये फेक है। अगर ये सेंसर्स वर्किंग होते तो ये स्मार्ट वॉच इस प्राइस सेगमेंट की सबसे बढ़िया स्मार्ट वॉच होती, बट सेंसर्स थोड़े वर्किंग नहीं है, तो फिर यहाँ पे आपको सेंसर्स के साथ कॉम्प्रोमाइज करना पड़ेगा। तो अगर आपको कोई सेंसर्स वगैरह से मतलब नहीं हो, हार्ट रेट सेंसर वगैरह से, और आपको नॉर्मल स्टाइल वगैरह के लिए अच्छी सी वॉच चाहिए हो, अच्छे वॉच फेसेस के साथ और उसी के साथ अच्छे डिस्प्ले के साथ, डिस्प्ले इसका बहुत अच्छा है, इसमें तो कोई डाउट नहीं है। तो अगर आपको कोई ऐसी स्मार्ट वॉच चाहिए हो तो आप इसको 100% परचेज कर सकते हो। अगर परचेज करनी हो तो अर्बन स्टोर इंडिया की बाइंग लिंक दे दूंगा, जो कि सबसे ज़्यादा ट्रस्टेड स्टोर है स्मार्ट वॉचेस को परचेज करने के लिए। तो अगर आपको ये सारी स्मार्ट वॉचेस में इंटरेस्ट है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके रखो, यहाँ पे आपको सारे अनबॉक्सिंग रिव्यू देखने को मिल जाएंगे और आप अपने हिसाब से चूज कर सकते हो। फिलहाल W17 Pro के बारे में मैं सारे प्रोज और कॉन्स बता चुका हूँ, तो उम्मीद है आज का वीडियो पसंद आया होगा। बाय करने की इच्छा है तो नीचे लिंक है, और अच्छा लगा हो वीडियो तो लाइक सब्सक्राइब जरूर करना। मिलता हूँ किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।